दर्शकों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे दूरदर्शन के इस बेहद ही खास प्रस्तुति Bihar-Bihan में मैं हूं राकेश। आज हमारे खास मेहमान हैं स्टूडियो में, हमने जिसे आमंत्रित किया है वो है बिहार प्रशासनिक सेवा के पूर्व अपर सचिव, इसी के साथ बागवान क्लब के उपाध्यक्ष Anand Bihari Prasad जी। बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे सर हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
जी आनंद बिहारी जी, प्रशासनिक सेवा प्राधिकारी आप रहे हैं, जिसमें एडिशनल सेक्रेटरी सामान्य प्रशासन से 2013 में आप सेवानिवृत्त हुए हैं और सामाजिक कार्यों में अगर रुचि की बात करें तो काफ़ी दिलचस्पी है और इसे लेकर काफ़ी कुछ आपकी जो एक्टिविटी है वो चल रही है सामाजिक कार्यों के रुचि के प्रति। लेकिन एक बात ये भी देखा गया कि 2013 में आप जब सेवानिवृत्त हुए तो उसके बाद कई सारे सरकारी संस्थानों से आप जुड़े और वहाँ पर आपने अहम भूमिका निभाई। जरूर चाहेंगे इसके बारे में जिक्र जरूर करें।
2013 के नवंबर में अपर सचिव सामान्य प्रशासन यानी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के पद से सेवानिवृत्त हुआ।
जी
चूँकि वहाँ पे अखिल भारतीय सेवा के पदाधिकारियों से संबंधित खास करके आईएएस ऑफिसर से रिलेटेड सारा एस्टैब्लिशमेंट करता था, तो रिटायरमेंट के पहले ही बहुत सारे ऑफर्स थे।
जी हम्म।
तीस नवंबर को तीस नवंबर 2013 को मेरा रिटायरमेंट हुआ और एक जनवरी को मैंने ज्वाइन कर लिया South Bihar Power Distribution Company Limited के जनरल मैनेजर के पद पर, यानी महाप्रबंधक रहा।
जी। जी।
लगभग एक वर्ष रहा वहाँ पे। फिर सरकार के द्वारा बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सदस्य के रूप में मेरी अधिसूचना हो गई, मैंने वहाँ ज्वाइन किया।
जी।
मात्र तीन महीने रहे, कुछ व्यक्तिगत कारणों से मैंने वहाँ त्यागपत्र दे दिया।
जी। जी।
फिर जिस शाम को त्यागपत्र दिया उसके दूसरे दिन मॉर्निंग में एक दूसरा ऑफर आया, बिहार स्टेट हेल्थ सोसाइटी का मैं सीनियर एडवाइज़र था।
जी। जी।
लगभग पाँच वर्ष तक यहाँ भी रहा। अब उसके बाद से मैंने उसको भी रिज़ाइन किया, ये करते ये सोचते हुए कि अब कितने दिनों तक मैं बंधन में रहूँगा, सेवानिवृत्ति के बाद कुछ आज़ादी चाहिए।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन उसके बाद भी मैं जुड़ा हुआ हूँ। यहाँ बिपार्ड है, बिहार के जो ऑफिसर्स या आईएएस कैडर के जो भी बिहार कैडर के ऑफिसर्स आते हैं उनका प्रशिक्षण होता है।
जी।
बिहार सिविल सेवा के जो अन्य ऑफिसर्स होते हैं या बिहार के अन्य वरीय पदाधिकारी होते हैं उनका प्रशिक्षण होता है।
जी। जी। जी।
तो मैं रेगुलर वहाँ पे रिसोर्स पर्सन के रूप में मैं पदाधिकारियों को जो ऑलरेडी पदाधिकारी हैं मैं मैं उनको प्रशिक्षण देता रहा हूँ।
जी। जी, बिल्कुल।
उसी तरह से एक बामेती है, बिहार एग्रीकल्चर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, वहाँ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स आते हैं, उनकी ट्रेनिंग देता हूँ।
जी।
फिर एक है बीका, Bihar Institute of Correctional Administration, ये कारा प्रशासन का है, ये हाजीपुर में है।
जी। जी।
वहाँ से भी प्रशिक्षक के रूप में मैं ऑफिसर्स को ट्रेनिंग देता हूँ।
जी।
इसी तरह से मेरी एक वो व्यस्तता है।
जी।
यूँ कहिए कि रिटायरमेंट के बाद जो सेवानिवृत्त होते हैं तो अमूमन देखा जाता है कि वो छुट्टियों पर जाते हैं, अपने फैमिली के साथ आराम करते हैं या फिर यूँ कहिए कि एक तरह से फ्री होना चाहते हैं और फिर के घर पे या फिर अपना समय बिताना चाहते हैं। लेकिन आपके साथ ऐसा कुछ भी देखा नहीं गया। लगातार कई सारी सरकारी संस्थाओं से जुड़कर आपने अहम भूमिका निभाई और फिर से अपना सेवा देना शुरू किया। काम करने की लगन और जोश इतना आप में है, इतना लगन है कि आप जन सेवा की भावना से आपने एक अपना एक फाउंडेशन बनाया, अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन, और उसके ज़रिए आप लगातार लोगों की जो मदद है, सामाजिक कार्यों की जो रुचि है, यहाँ पर और देखी गई। जाना चाहेंगे इस फाउंडेशन के बारे में, बताएं कब आप इस इसे जुड़े और आपको क्या लगता है ये फाउंडेशन बनाने के पहले पीछे आपके क्या मकसद हैं और उद्देश्य क्या है इसका?
प्रारंभ से ही, शुरुआती से जिस संस्कार में, जिस परिवेश में मेरा जन्म और लालन पालन हुआ, उसी समय से माँ को देखते हुए सेवा भाव अंदर था।
जी।
जब प्रशासनिक सेवा में गया तो अपने जिस जिन भी पदों पर मैं पदस्थापित रहा, मैंने कोशिश किया कि सरकारी दायरे में, नियमों के दायरे में रहते हुए अधिकाधिक लोकहित, जन कल्याण का काम कर सकूं।
जी। जी। जी।
मैं करता रहा।
जी। नियत से और उसी उद्देश्य से आपने अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन का आपने गठन किया, बताना चाहेंगे इसके बारे में जरूर।
पर सेवा में जब तक था थोड़ी व्यस्तता रहती थी, कुछ प्रतिबंध भी थे।
जी।
जो ही रिटायरमेंट हुआ उसके बाद से मैं आज़ाद हो गया और इसका बहुत अंदर से एक कुलबुलाहट थी सामाजिक कार्यों को करने के लिए।
जी।
तो व्यक्तिगत स्तर से मैं और मेरी पत्नी श्रीमती ज्योति श्रीवास्तव हम लोग मिलकर सामाजिक कार्य पहले भी करते थे, लेकिन कोई बैनर नहीं था, कोई अपना संगठन नहीं था।
जी।
हुआ कि इसको और साकार रूप देने के लिए और इसको व्यापक बनाने की ज़रूरत है कि एक गठित कर लें। हम लोगों ने अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन का गठन किया।
जी।
कुछ सक्रिय लोगों को हम लोगों ने अपने साथ जोड़ा और फिर ये टीम मेरी चल पड़ी।
जी।
इसके मुख्य इसके पीछे भावना थी कि कुछ ऐसे पहलू पे हम लोग कार्य करें जो कि कहीं कहीं अनछुआ हो जाता है या छुआ भी जाता है तो उसमें थोड़ा सा हम लोग भी कंट्रीब्यूट करें।
जी।
तो अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन एक निबंधित संस्था है और मुझे लगा कि it is in its purest form.
जी।
मैं पवित्रता, चूँकि मैं मेरा विश्वास है कि साधन की शुद्धता भी आवश्यक है साधक की शुद्धता के साथ साथ, इसलिए मैं पूरी प्योरिटी के साथ अपनी संस्था को हम लोगों ने अभी तक रन किया है और इसके पांच पहलू को हम लोगों ने टच किया, करने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल। जी। जी।
सबसे पहले बालिका सशक्तिकरण, बालिकाओं का वो पक्ष, चूँकि सरकार की ओर से बहुत सारे प्रयास किए जाते हैं बालिकाओं को, महिलाओं को सशक्त करने के लिए, तो उनके शैक्षणिक सशक्तिकरण पर सरकार बहुत काम कर रही है।
जी। जी। जी।
फिर उसके बाद से उनका दूसरा है कि आर्थिक सशक्तिकरण, यहाँ तक कि राजनीति में भी भागीदारी हो रही है।
जी।
हर क्षेत्र से वो फिजिकल भी जूडो कराटे की ट्रेनिंग हो रही है।
जी।
तो एक पहलू थोड़ा सा जो मुझे लगता है कि बालिकाओं में नैतिक और ये भावनात्मक सशक्तिकरण की भी आवश्यकता है।
जी।
माना जाता है कि बालिकाएं ये मेंटल इमोशनली वीक होती हैं।
जी। जी।
तो इमोशन का एक्सप्लॉयटेशन समाज के कई लोगों के द्वारा बच्चियों का इमोशनल एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है।
जी।
तो बच्चियों को हम इतना सशक्त कर दें कि कोई उनका इमोशनल शोषण न कर सके। और इसी तरह से मॉरली उनको, चूँकि आज जिस तरह से अब संस्कृति बढ़ रही है, बालिकाएं सामान्यतया अपरिपक्व होती हैं और इसकी दौड़ में जिस तरह से वो समझ नहीं पाती कि वो कहाँ जा रही हैं, इसलिए जो हमारे मूल्य हैं, नैतिक मूल्य हैं भारत की संस्कृति के, उनके साथ वो जुड़े रहें, यानी अपने सही मार्ग पर, अपने लक्ष्य की दिशा पर बढ़ सकें। इस दिशा में हम लोग बहुत ज़्यादा कार्य करते हैं।
जी।
दूसरा पक्ष है हमारा बुज़ुर्गों के लिए, जो आपने शुरुआती दौर से ही फोकस किया। तो बुज़ुर्गों की जो वस्तु स्थिति अभी है, सचमुच बहुत दयनीय है। पहले की तुलना में आजकल स्थिति कुछ बुरी हो चुकी है। पहले एक संयुक्त परिवार का कंसेप्ट था। संयुक्त परिवार में देखने वाले बहुत लोग होते थे, कोई ना कोई मिल जाता था जो बुज़ुर्गों की देखभाल करता था, बुज़ुर्गों को इंगेजमेंट भी मिल जाता था। बच्चे थे, उनके साथ खेलते थे, उनकी गोद में पढ़ते थे, दादा दादी कहानी सुना के अपने को व्यस्त रखते थे। लेकिन आजकल जब परिवार का विघटन होने लगा, जब एकाकी फैमिली होने लगी, तो बेटे बहुत दूर रहने लगे, माँ बाप अकेले रहने पड़े, तो इनका एकाकीपन इनको मारे जाता है।
जी।
और तीन कोटि में लोग होते हैं, एक तो आर्थिक रूप से संपन्न होते हैं, लेकिन उनके पास वो इमोशनल गैप होता है, उनके पास उनके बच्चे नहीं हैं, उनकी बहू नहीं है, उनके पोता पोती नहीं है, तो एक एकाकीपन। दूसरा ये होता है कि बहुत लोग पैसे से संपन्न हैं, आर्थिक आवश्यकता नहीं है, लेकिन शारीरिक रूप से बीमार हैं, तो उनकी देखभाल करने वाला भी कोई चाहिए।
जी।
तो और तीसरा पक्ष है जो आर्थिक रूप से भी और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी क्षीण है, अक्षम है, उनकी भी नीड चाहिए। तो तीनों तरह के नीड में ये ज़रूरत है कि ये जो गैप होता जा रहा है, जो खाई बनती जा रही है, तीनों को अलग अलग ढंग से एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो हम लोग कोशिश करते हैं फाउंडेशन के माध्यम से कि तीनों इश्यूज़ पर ध्यान दें, खास करके जो संपन्न परिवार के लोग हैं, बच्चे हैं, किस तरह से अपने पेरेंट्स की उपेक्षा करते हैं, वो समझते नहीं हैं कि हमारे पेरेंट्स को क्या चाहिए। बहुत ये होते हैं तो पापा कितना पैसा चाहिए, क्या ज़रूरत है इस डॉक्टर की, हमें अपॉइंटमेंट ले लेता हूँ, ये आपकी आवश्यकता को पूरी कर देता हूँ। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कैसे पापा को या माँ को केवल पैसे की ज़रूरत नहीं होती, पैसा तो उन्हें पेंशन में मिल जाता है या अन्य सोर्सेज से मिल जाता है, बहुत उन्होंने अर्न किया है, उनको ज़रूरत है इमोशनल सपोर्ट की। और वो जो गैप होता है, तो ये दोनों के बीच में यहाँ मैं कह सकता हूँ कि न बच्चे बहुत दोषी हैं न बुज़ुर्ग दोषी हैं, दोनों के बीच का जो जनरेशन गैप है, सोच का जो अंतर है, तो इस सोच के अंतर को पाटने के लिए हम लोग अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन के माध्यम से कोशिश करते हैं कि डायलॉग करवाएं।
जी।
नई पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी के बीच में हर साल तो एक बड़े मंच पे, पटना के किसी एक बड़े मंच पे संवाद आयोजित करते हैं।
जी।
पांच नई पीढ़ी के प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व करने वाले पांच बुजुर्ग अपनी अपनी बातें करते हैं और उसमें कोशिश हम लोग करते हैं कि एक मार्ग निकले।
जी। जी।
इतना ही नहीं, इसके बाद से हम लोग ये भी कोशिश करते, मैं कहीं भी जाता हूँ, जहाँ भी नई पीढ़ी के लोग मिल जाते हैं, बातचीत मैं करता हूँ, इवन मैं क्लास भी करता हूँ, वहाँ भी कहीं ना कहीं ये संवाद दे देते हैं कि आपकी सबसे बड़ी भूमिका उसी के प्रति है जिन्होंने आपको जन्म दिया है, पाला है, पोसा है।
जी। जी। बिल्कुल।
इस स्थिति में जो आए हैं, जिन्होंने जन्म दिया आपको और जिन्होंने पाला पोसा, धरती के वो भगवान है माँ बाप, तो उनको इग्नोर करके आप आगे अगर बढ़ रहे हो तो ये बेमानी है।
बिल्कुल।
तो मैं बच्चों को प्रेरित करता हूँ। ठीक उसी तरह से जब बुज़ुर्गों के पास जाता हूँ तो उनसे बातचीत के क्रम में कहता हूँ कि अपने को बदलें।
जी।
पुरानी मान्यताएं या पुरानी परंपराओं में अगर बच्चों को जकड़ना चाहिएगा तो वो आपसे दूर होंगे और आप उनसे अपेक्षा कम करें।
जी।
जितना अपेक्षा करेंगे उतने ही आप उपेक्षित होंगे।
जी।
इसलिए उसके विषय में अपने को सक्रिय बनाएं, उपयोगी बनाएं। तो इस तरह का मैसेज व्यक्तिगत स्तर से, अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन के स्तर से, भगवान के स्तर से, जहां अवसर मिलता है ये हम लोग करते हैं।
जी। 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 जी।
तीसरा पक्ष है पर्यावरण।
जी।
पर्यावरण में पेड़ पौधे लगते हैं, सरकार की ओर से तो करोड़ों पौधे लगते हैं, लगना भी चाहिए, लोग भी लगाते हैं।
जी। जी।
तो बस एक आजकल के संस्थाओं के द्वारा व्यक्तिगत पेड़ लगा देते हैं, पेड़ की सुरक्षा नहीं कर पाते।
जी।
तो पेड़ लगाने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसकी सुरक्षा की जाए।
सुरक्षा।
सुरक्षा के लिए मैंने चाहे अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन के माध्यम से जो हम लोग प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं उसको इमोशनली कनेक्ट करने के लिए।
जी।
अभी भारत के लोग इमोशन से बहुत जुड़े हुए हैं, तो ऐसी स्थिति में किसी के एनिवर्सरी में पेड़ लगाओ और डेडिकेट कर दो।
जी।
किसी बच्चे के बर्थडे में जो तमाम तरह के आयोजन होते हैं, होटल में एक दिन में साफ हो जाता है, पौधारोपण करो और उस बच्चे के एनिवर्सरी के रूप में एक पौधा लगा दो।
जी। बिल्कुल। जी।
उस पौधे से बच्चे का जुड़ाव होगा, इमोशनल अटैचमेंट होगा, माँ बाप को भी लगेगा कि बच्चे के नाम का पौधा है, उसको सींचेंगे।
जुड़ाव होगा। जी, बिल्कुल।
उसी तरह से कोई भी ओकेज़न हो, किसी का कोई परिवार का ओकेज़न हो, मैरिज डे ही हो, किसी माँ पापा की या किसी परिवार के दादा दादी की पुण्यतिथि हो, उसमें भी पेड़ लगाएं, पौधे लगाएं, उसको नर्चर करें, उसकी सुरक्षा करें, उसको इमोशनली टैग करें।
जी। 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 जी।
चौथा पक्ष है शिक्षा और संस्कार पे। अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन के माध्यम से भी हम लोग संस्कार के साथ शिक्षा का जोड़ना जोड़ने पे भी हम लोग अधिक अधिक लोगों को मोटिवेट करते हैं।
जी। जी।
शिक्षा रोज़गार परक हो गई है। शिक्षा का कार्य ही है कि ज्ञान उतना अर्जित किया जाए जिससे उन्हें नौकरी मिल सके।
जी।
ऐसे शिक्षा वर्तमान संदर्भ में जो भी लगे, लेकिन हम लोगों की जो समझ है उसके अनुसार ऐसी शिक्षा बेमानी है।
जी।
शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति को व्यक्ति बनाना है, मशीन बनाना नहीं है।
जी।
और सीधे सीधी सी बात है कि अगर व्यक्ति में संस्कार नहीं है, संस्कार रहित शिक्षा वो शिक्षा नहीं है।
जी। जी, बातें आपने कही और जैसा कि अपनी संस्था के बारे में आपने बताया कि कई सारे इसके विंग्स एक तरह के बनाए गए हैं जो लोगों तक पहुंचकर जन जन की सेवा सेवा के साथ साथ उनकी भावनात्मक रूप को भी अच्छी तरह से समझता है। कई सारे पहलुओं को आपने यहाँ पर रखा है जिसमें शिक्षा हो, संस्कार हो, बालिकाओं को सशक्त करना हो या फिर कोई भी समाज का जो ताना बुना जो इसमें आप लगातार उसमें मेहनत कर रहे हैं। सवाल हमारा ये है कि इतनी सारी चीज़ों को कैसे आप हैंडल कर पाते हैं और सहयोग कैसे आपको मिलता है, बैलेंस कैसे कर पाते हैं, संतुलन कैसे रख पाते हैं?
देखिए, शुरू से ही मैं कोशिश करता हूँ कि मल्टीटास्किंग करूँ।
जी।
एक प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी होने के नाते ये मैं मल्टीटास्किंग में विश्वास करता हूँ।
जी।
इसके पीछे दो ही चीज़ें हैं कि अगर प्राथमिकताओं का सही निर्धारण किया जाए और समय प्रबंधन किया जाए तो 24 घंटे होते हैं, फालतू चीज़ों में वक्त नहीं बर्बाद किया जाए और हर समय का सार्थक उपयोग किया जाए तो मैं मुझे तो लगता है कि इससे भी ज़्यादा कार्य मैं कर सकता हूँ। क्योंकि प्रशिक्षण संस्थाओं में, सरकारी प्रशिक्षण संस्थाओं में पदाधिकारियों को प्रशिक्षण देने के बाद, सामाजिक कार्य करने के बाद, पारिवारिक सामाजिक दायित्वों के बाद भी मेरे पास कुछ वक्त मिलता है। और बहुत बच्चे यूपीएससी या बीपीएससी के लिए जो तैयार करते हैं उनको भी ऑनलाइन में या कोई आ जाते हैं तो इसके बावजूद भी उनको भी मैं समय देता हूँ और तलाशता रहता हूँ कि कहाँ क्या मैं कर सकता हूँ। यहाँ तक कि अनाथालयों में भी अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन के माध्यम से या व्यक्तिगत माध्यम से मैं और मेरी पत्नी हर दो चार दस दिन पे कहीं ना कहीं अनाथालयों में चले जाते हैं। वहाँ बच्चों को कुछ बांटना, स्नेह बांटना, मोटिवेट करना, ये करते हैं।
जी।
रही बात की सहयोग की, तो सबसे पहले तो इसके सहयोग का मैंने मैं अपने से भी ज़्यादा श्रेय देना चाहूँगा अपनी पत्नी श्रीमती ज्योति श्रीवास्तव का, जो कि बिल्कुल समर्पित है सामाजिक कार्यों के लिए और वो मुझे हमेशा उत्प्रेरित करती रहती है, तन से, मन से, धन से।
जी।
अदरवाइज़ ये पेंशनर के इतनी हिम्मत नहीं होती किस तरह का सामाजिक कार्यों में करते हैं। बताया कि संस्था जो मेरी है, हम लोग दूसरे से अनुदान नहीं लेते। मैं स्वयं अपने पेंशन के पैसे से संस्था को हम लोग रन करते हैं। हमारे कुछ सदस्य हैं, सदस्यगणों का भी यथासंभव सहयोग होता है, उनकी राशि का हम उपयोग कर लेते हैं, बस उतना ही मैं स्वीकार भी करता। लेकिन जहाँ तक सहयोग की बात है, पत्नी के बाद हमारी संस्था में कुछ ऐसे लोग हैं जो डेडिकेटेड हैं। उसमें कुछ पदाधिकारी, रिटायर्ड पदाधिकारी भी हैं, कुछ अन्य लोग भी हैं, दिल्ली में भी हैं, जैसे ममता श्रीवास्तव है, अभय जी हैं, बैंक के एक ऑफिसर हैं, यहाँ पे एक अमित है या अन्य लोग, शिवानी है, बहुत सारे एक टीम है मेरी जिसमें कुछ बुजुर्ग भी retired IAS officers, IPS officers, Dhruv Gupta वगैरह टाइप के लोग, श्यामजी शाह लोग, ऐसे ऐसे अरुण अग्रवाल, काफ़ी बड़े लोग हैं।
जी। जी।
और कुछ युवा ब्रिगेड भी है, कुछ बालिकाएं भी हैं, सिमरन वगैरह बहुत सारी बालिकाएं हैं, शिवानी। तो ये सब हर तरह की सक्रियता मेरे, देखिए मेरी टीम में कुछ बुजुर्ग हैं जो परामर्शी की भूमिका निभाते हैं, कुछ मिडिल एज्ड हैं जो कि सारी चीज़ों को बैलेंस करते हैं, और कुछ युवा तुर्क हैं।
जी।
जो अपनी एनर्जेटिक अंदाज में कुछ कार्य करते हैं और जो हम लोग सोचते हैं छोटे ही पैमाने पे उसको मेटलाइज कर देते हैं। अब कुछ सारा कुछ वो मेरा रहता है, मेरी पत्नी का होता है, लेकिन हमारी संस्था के सदस्यों का कम सहयोग नहीं होता।
बिल्कुल, और सहयोग के साथ इन तमाम सारे कामों को आप अंजाम देते हैं बखूबी। वाकई में ये बहुत ही बड़ी बात है और शायद आप में इतनी ऊर्जा है और उसी लगन और सामाजिक कार्यों में रुचि को देखते हुए बागवान क्लब का आपको उपाध्यक्ष भी बनाया गया है। हम बागवान के बारे में जानना चाहेंगे, जो सामाजिक संस्था है किस कदर समाज में अपना अहम भूमिका निभा रही है और इसी के साथ साथ इसमें आपकी कितनी बड़ी जो जिम्मेदारी है, जो जवाबदेही है, बड़ी हो जाती है।
असल में बागवान जागरण ग्रुप का एक संगठन है जो अनौपचारिक संगठन है।
जी जी।
जागरण ग्रुप ने आ, कुछ सोशल सर्विसेज के पत्र के प्रकाशन के अतिरिक्त भी वो सामाजिक कार्यों में कुछ ज़्यादा ही सक्रिय रहता है। तो उन्होंने एक तीन विंग का गठन किया, बुज़ुर्गों के लिए बागवान, महिलाओं के लिए संगनी और युवा के लिए यूथ विंग।
यूथ विंग।
तो ये बागवान के पीछे की स्पष्ट मंशा है कि बुज़ुर्ग लोग जो खाली बैठे हुए हैं, निष्क्रिय बैठे हुए हैं, उनको किसी तरह से कैसे सक्रिय बनाया जाए। तो उनको एक मंच मिले जहां आके अपने को शेयर करें, अपनी बातों को कहें। <coughs> तो पहले तो इस उद्देश्य से बना कि बुज़ुर्गों को बुलाया जाए, जागरण के ऑफिस में उनको एक जगह दी जाए, कुछ डिस्कशंस हो। बाद में हुआ कि अब डिस्कशन से कुछ थोड़ा और बाहर निकलें, क्योंकि उसमें भी देखा गया कि बहुत लोगों में कुलबुलाहट है कुछ करने की, उनके अनुभव हैं तो उसको शेयर करना वो लोग चाहते हैं। तो एक हमारे आदरणीय श्यामजी शाह बागवान क्लब के अध्यक्ष थे, तो उनकी बहुत अच्छी भूमिका रही, उनका अच्छा मार्गदर्शन रहा और जागरण वालों की भी बहुत सक्रियता रही। इसलिए बागवान क्लब बहुत ही सार्थक भूमिका निभाता रहा है चार साल, माने पाँच छः वर्ष से। चार वर्ष पूर्व मैं जुड़ा, जब श्यामजी श्री श्यामजी शाह अध्यक्ष मेरे पड़ोस में रहते थे, अभिलाषा ज्योति फाउंडेशन से जुड़े थे, उन्होंने मुझे ऑफर दिया। जब मैं जाने लगा तो इनकी सारी गतिविधियों को मैंने देखा। ये डेडिकेटेड है, बुज़ुर्गों का संगठन बुज़ुर्गों के लिए, बुज़ुर्गों के द्वारा है। तो उसमें हर मंगलवार को, पहले भी कोरोना काल के पहले, हर मंगलवार को एक गोष्ठी होती है, विचार गोष्ठी, बीस पच्चीस भगवान लोग आते हैं और अपनी बातों को शेयर करते हैं। कोई ना कोई इशू होता है जिसमें सार्थक विमर्श होता है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त भगवान ने पटना के विभिन्न मोहल्लों में एक अपनी यूनिट बना दी है जहाँ के एक संयोजक हुआ करते हैं। संयोजक के संयोजकत्व में वहाँ पे तरह तरह के कार्यक्रम, कभी हेल्थ कैंप, कभी किसी तरह का मोटिवेशन कैंप होता रहता है।
जी।
कभी कभी अनाथालयों में भगवान क्लब की ओर से या वृद्धाश्रम में जाकर कुछ बांटा जाता है। और जैसे पहले भी मैंने बताया कि ये संस्कार शाला, तो कोई भगवान क्लब की ओर से भी संस्कार शाला चलाया गया है।
जी। जी।
और हम लोगों की जो या मेरी या कुछ मुख्य भूमिका होती है सार्थक विमर्श पे, और मैं हमेशा उन लोगों को कहता भी हूँ और हम लोगों ने एक चीज़ बनाया है, मैंने इस चीज़ पर बहुत फोकस किया है कि हम बुज़ुर्ग अपने को अनुपयोगी नहीं बनाएं, हम लोग अपने को हमेशा व्यस्त रखें और समाज में जितने हमारे पास हम एसेट हैं, हम लाइबिलिटी नहीं हैं, हम बोझ नहीं हैं, हम अपने को बोझ नहीं समझें और हमको दुनिया भी बोझ न समझे, इसलिए कि हमारे पास ट्रेज़र है, माने अनुभवों का अपार खजाना है।
जी। जी, बिल्कुल। जी। जी।
अभी भी हम सक्षम हैं कि नई पीढ़ी को दिशा दे सकते हैं।
जी।
तो हम एक माने डायरेक्टर की भूमिका में रहें, न कि हम बिछावन पर पड़ के और अपने अंत का इंतज़ार करते रहें।
जी। बिल्कुल।
तो इस इशू पे हम लोग इस दिशा में प्रयास करते हैं और हमारे जितने भगवान लोग हैं काफ़ी एक्टिव, आप देखेंगे कि 80-85 वर्ष के भी लोग हैं, वो बहुत एनर्जेटिक हैं, बहुत एक्टिव हैं और एक हेल्दी लाइफ लीड करते हैं।
जी। जी। जी।
तो भगवान की भूमिका अभी थोड़ी सी शिथिल हो गई है कोरोना काल में, लेकिन एक भगवान बहुत ही सशक्त एक फोरम है बुज़ुर्गों के लिए पटना में।
जी।
तो मुझे लगता है कि उससे बड़ा कोई सक्रिय फोरम नहीं है।
जी। जी, बिल्कुल आनंद जी, एक महत्व अगर बागवान को वृद्धा आश्रम के तौर पर अगर हम देखते हैं, क्योंकि वो उसी तरह का सामाजिक संस्था भी चलाती है, कई सारे लोग वहाँ पर आते हैं, लेकिन वृद्धा आश्रम की जब भी बात आती है तो समाज के जो लोग होते हैं, जो सामाजिक लोग होते हैं, अपने घरों से सताए हुए मैक्सिमम लोग जो होते हैं वहाँ पर जाते हैं। कुछ लोग तो इधर उधर परिवार से भटक भी जाते हैं, जिन्हें रेस्क्यू करके वहाँ पर ले जाया जाता है और उसके बाद वहाँ अगर वो पहुँचते हैं तो रहने के लिए उन्हें छत तो मिल जाता है, लेकिन शायद वो प्यार, वो भावना, वो इमोशंस सपोर्ट नहीं मिल पाता है। इसके सहारे वो ज़िंदगी काटते हैं, जीते नहीं हैं। क्या लगता है ये जिम्मेदारी सामाजिक संस्था वृद्धाश्रम को उठानी चाहिए या सरकार को उठानी चाहिए? क्या लगता है जिम्मेदारी किसकी है?
पहले तो मैं ये स्पष्ट करूं कि बागवान जो है वृद्धाश्रम तरह की कोई संस्था नहीं चलाती, ये बाहर के अपने अपने घर में लोग रहते हैं और इस दिशा में सार्थक विमर्श कर यथासंभव अपना योगदान देते हैं।
जी। जी। जी।
तो वृद्धाश्रम और बागवान का सीधा कोई संबंध नहीं है।
जी।
नंबर दो चीज़ कि दायित्व किसका है, बुज़ुर्गों के पालन पोषण का दायित्व किसका है।
जी।
तो इसमें स्पष्ट है कि हम लोगों की जो समझ है कि जिन लोगों ने जन्म दिया, जिन लोगों ने पाला पोसा, अब उनको ज़रूरत है आपके सपोर्ट की, तो ये बच्चों का दायित्व होता है, परिवार के लोगों का दायित्व होता है, जिनका विरासत में हिस्सा है, विरासत पर जो दावा करते हैं उन्हीं का दायित्व भी बनता है कि माँ बाप या परिवार के वृद्धजनों की सेवा करें, शुश्रूषा करें, देखभाल करें, उनके नीड को समझें कि उनकी क्या आवश्यकता है।
जी। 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 जी।
कहीं भावनात्मक नीड की आवश्यकता है, कहीं आर्थिक सपोर्ट की आवश्यकता है, कभी शारीरिक सपोर्ट की आवश्यकता है।
जी।
स्पष्ट रूप से ये बच्चों का दायित्व है। अब दूसरा पक्ष है कि सरकार की भूमिका। सरकार ने माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण अधिनियम 2007 में केंद्र सरकार ने बनाया, बिहार ने भी 2012 से उसको लागू किया, उसमें बीच में संशोधन परिवर्तन होते रहते हैं। तो ये सपोर्टिव इनेक्टमेंट है, जहाँ पे बच्चों बच्चे लोग सही ढंग से अपने माँ बाप की देखभाल नहीं कर पा रहे हैं, बुज़ुर्गों की नहीं कर पा रहे हैं, तो कानून बना कि बुज़ुर्ग लोग जाके अपने अधिकार के लिए न्यायालय की या जिले अधिकारी के इस अधिनियम के अंतर्गत वो मुकदमा दायर करें। तो ये क्या व्यवहारिक है कि आज के बिहार के संदर्भ में कोई अपने बच्चे नहीं भी पालते हैं, उन्हें प्रताड़ित भी करते हैं, तो वो कोर्ट जाना नहीं चाहते, कि अपने बच्चों को दंडित कराना नहीं चाहते। हमारे यहाँ सामाजिक जो ये सुसंस्कार है। तो ऐसी स्थिति में अब रही बात की वृद्धाश्रम पे, तो पहली चीज़ तो स्पष्ट मैं कर देना चाहूँगा कि ये दायित्व बच्चों का है, सरकार की भूमिका है कि देख रेख करे। हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में, नीति निर्देशक तत्व में इसका उल्लेख भी किया है कि समाज में जो बुजुर्ग हैं उनकी देखभाल की व्यवस्था की जाए, सुनिश्चित करना है।
जी।
अब रही बात की अनाथालय की, तो अनाथालय में देखिए बिहार और बिहार के बाहर, बिहार में दो कुछ अनाथालय जो हैं जहाँ हम लोग जाते हैं उसमें देखे कि ऐसे लोग हैं जो कि परिवार का सपोर्ट नहीं है या परिवार खुद ही इस स्थिति में नहीं है कि उनकी देखभाल कर सके, तो वो लोग बाहर चले आए हैं किसी मजबूरी में। ऐसा बहुत कम लोग हैं जो परिवार से निकाले गए हैं। तो बिहार में वो स्थिति नहीं है जो आपने कहा कि दूरी बन रही है, यहाँ तो मजबूरी में लोग आए हैं। लेकिन बाहर चूँकि मैं पुणे और महाराष्ट्र पुत्र पुत्रियाँ हैं, अहमदाबाद, महाराष्ट्र, पुणे में, तो वहाँ भी कुछ अनाथालयों में गया, तो वहाँ दूसरा कंसेप्ट है।
जी।
वहाँ का अनाथालय जो है एकदम रिसोर्ट टाइप का है, होटल टाइप का है, और वहाँ काफ़ी पैसे देकर बच्चे लोगों के जिनके पास पैसा है या पेरेंट्स के पास पैसा है, तो वो लोग पैसा देकर किसी अनाथालय, अनाथालय शब्द मत कहिए उसको, हाँ, तो इस तरह के एक क्लब है, बुज़ुर्गों का क्लब है, तो उसमें जाते हैं हाँ, तो उसमें जाते हैं लोग, बच्चे लोग भेजते हैं, पेरेंट्स लोग भी जाते हैं।
तरीके से एक तरह से देखा जी।
तो उसके दो पहलू हैं। एक तो पहलू है कि बच्चे लोग समय नहीं दे पाते, पैसा दे लेते हैं और वो चाहते हैं कि मेरे पेरेंट्स इंजॉय करें लाइफ को, तो वैसे माने आश्रय गृह जो कहें बुजुर्गों का, वहाँ पे बुजुर्ग लोग मिलते हैं, हम उम्र लोग मिलते हैं, खास करके टेस्ट के लोग मिलते हैं, तो वहाँ प्ले करते हैं, आपस में बात करते हैं, वो एक हेल्दी टाइम पास करते हैं, हेल्दी टाइम पास करते हैं।
जी। जी। जी।
फिर जब ज़रूरत होती है तो बच्चों के पास जाते हैं, लेकिन 24 आवर्स वो बाहर रहते हैं और इंटरेक्शन अपने समूह में होता है। तो बच्चों से मैंने इस विषय में बात भी की, कुछ बच्चों से बात की कि पेरेंट्स को वहाँ क्यों भेज देते हो, जो आपने कहा कि परिवार से कट रहे हैं, तो कहता है कि परिवार में रह के हम अपने पेरेंट्स को उतना समय नहीं दे पाते, उनको उस तरह का माहौल नहीं दे पाते, और वहाँ जब करा दे, माने अगर वहाँ पे उनको रहने की व्यवस्था कर देते हैं, आर्थिक रूप से सपोर्ट करते हैं, तो उन्हें उस तरह का माहौल मिलता है और उस माहौल में वो ज़्यादा कंफर्टेबल हैं।
जी।
ये है। लेकिन रही बात कि एक आर्टिफिशियल माहौल में दूसरे लोगों के साथ जुड़ के क्या हम लोगों की पीढ़ी के लोग वो एंजॉय नहीं करते।
हम्म।
आपका बिल्कुल कहना है कि अपने परिवार में जिस तरह से हम लोगों ने बच्चों को परवरिश किया, बच्चों को पाला पोसा, एक तरह के इमोशनल बॉन्ड है, तो ज़्यादा समय नहीं, कुछ भी समय अगर मिले, अपने घर में मिले, अपने बाल बच्चों को मिले, सुबह उठ के अपने पुत्र पुत्रियों को देख लें, अपने नाती पोता को देख लें, तो जो खुशी मिलती है, जो खुशी मिलती है किसी क्लब हाउस में और तथाकथित ये जो बुज़ुर्गों के लिए जो आश्रय गृह है, आश्रय गृह भी उसको नहीं कहते हैं, तरह तरह के नाम हैं, तो वो चीज़ें वहाँ नहीं मिलती हैं।
जी। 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 बिल्कुल। नहीं मिल जी। जी। जी।
और इसके लिए ज़रूरी है, जो आपने कहा, हमारी परंपरा ही रही है, हमारी संस्कृति रही, हम लोग इमोशन में जीते हैं।
जी।
हमें आर्थिक और सामाजिक सुख सुविधाओं से भी ज़्यादा ज़रूरी है हमारा emotional Link, emotional connect हो, होते रहना चाहते हैं।
emotion. जी। जी।
इसलिए दो तरह से हम लोग देखें, एक नीडी जो लोग हैं, जिनको घर में रहने की कोई गुंजाइश नहीं है, कोई बच्चे भी ऐसे नहीं हैं जो सपोर्ट कर सकें, जो बीमार हैं, लाचार हैं, तो उनके लिए तो वृद्धाश्रम सरकार की ओर से व्यवस्था की जाती है, या बहुत सारे ऐसे स्वयंसेवी संगठन हैं जो वृद्धाश्रम चलाते हैं, तो वहाँ सेवा भाव होता है।
जी। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो एक अलग है जो बिहार में खास करके है, और दूसरे शहरों में शौकिया है, हाँ, वो एक तरह का प्लेजर होम है जहाँ ये लोग इंजॉय करते हैं।
जी। शौकिया। जी। बिल्कुल, आर्थिक रूप से संपन्न है, लेकिन कहीं ना कहीं वो समय नहीं दे पाते हैं, जिसके कारण से वो उस क्लब हाउस में या फिर जो आश्रय उसको भी कहते हैं वहाँ पर वो छोड़ आते हैं।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
एक हमारा सवाल वृद्धाश्रम को लेकर है, चूँकि वृद्धाश्रम जिस तेज़ी से देश में खोल रहे हैं, कई राज्यों में है, हर राज्यों में एक तरह से देखा जाए तो वहाँ पर होता है। वहाँ पर जिस आश्रय स्थल की बात होती है तो उस पर एक सवाल भी उठता है और सवाल वाकई में सोचने लायक है कि वृद्धाश्रम जितने तेज़ी से खुल रहे हैं तो लोगों के मन में ये सवाल आता है कि वृद्धाश्रम तो हैं वृद्ध लोगों के लिए, तो फिर वो वहीं क्यों ना रहे, उनका जो देखभाल भी होगा, सरकार की फंडिंग भी होती है, तो फिर अपनी जिम्मेवारियों से क्यों ना विमुक्त हो जाए। तो क्या वृद्धाश्रम बड़ा रोल अदा करता है परिवार को वृद्धजनों से अलग करने के लिए?
मैंने शुरू में ही कहा कि बिल्कुल माँ बाप या किसी वृद्धजनों के पालन का या उनकी देखभाल का स्पष्ट रूप से दायित्व परिवार का है और परिवार को ये दायित्व लेना ही चाहिए।
जी।
इसी के लिए मैंने कहा कि हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं बच्चों को मोटिवेट करें, बच्चों को मोटिवेट करें।
जी।
वो फैमिली जो बॉन्ड होता है, जो धीरे धीरे मसकता और दरकता जा रहा है, जो पारिवारिक रिश्ते, परिवार का जो विखंडन हो रहा है, उस पर हम लोग अधिक से अधिक मोटिवेट करें कि बच्चे अपना दायित्व संभालें।
जी। जी।
वृद्धाश्रम की मजबूरी की स्थिति में ही हो सकता है जहाँ की अक्षम हैं लोग, जो बच्चे सपोर्ट खुद नहीं कर पाते, जो खुद ही जिनके पाँव के नीचे कुछ ज़मीन नहीं है, जो स्ट्रांग नहीं है कि अपने माँ बाप की देखभाल करें, तो उसकी बेटर देखभाल हो कहीं वृद्धाश्रम में, तो यहाँ तक तो ठीक है।
जी। जी। जी।
लेकिन अगर सक्षम लोग अपने दायित्व से बचने के लिए अपने माँ बाप को किसी न किसी दूसरी जगह हवाले कर देते हैं तो मैं मुझे लगता है कि ये सर्वथा अनुचित है, कम से कम हमारे देश और हमारे सांस्कृतिक परिवेश में।
जी। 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 जी।
मैं बिल्कुल ही नहीं।
इसका आप सपोर्ट नहीं करते। तो सामाजिक परिवेश में जो स्थितियां आज उत्पन्न हो रही हैं, बुजुर्गों को लेकर, वृद्धजनों को लेकर, और जो जनरेशन गैप की आप जो बातें करते हैं, क्या लगता है, क्या मैसेज आपका रहेगा उन तमाम लोगों के लिए?
हाँ, सीधी सी चीज़ है कि बुज़ुर्ग लोग भी अपनी उपयोगिता बनाए रखें, अपने को अनुपयोगी न बनाएं, अपने को बोझ न बनाएं, सार्थक रूप से सक्रिय रहें, अपनी इच्छाओं को, अपने माने पुरातन परंपराओं को बच्चों पर आरोपित न करें, बच्चों के साथ वो तालमेल करें, अपने को भी बदलते हुए समय के अनुसार कुछ ट्रांसफॉर्म करें, अनुकूलित करें।
जी। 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 जी।
और बच्चों से यह है कि कि माँ बाप से कुछ सीखो, अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं उनके पास, इसलिए कि माँ बाप से बेहतर कोई शिक्षक हो ही नहीं सकता।
जी। बिल्कुल।
उन्होंने तुमको भी समझा है, तुमको पाला पोसा है, तो तुम्हारी हर कमी, हर अच्छाइयों को पेरेंट्स जानते हैं, उनके पास जीवन।
जी। जी। और बिल्कुल, और माँ-बाप को तो पहले शिक्षक होते हैं अपने बच्चे के, और वाकई में बहुत कुछ सीखने की आवश्यकता और संस्कार को हमें सीखने की आवश्यकता है ताकि बदलते परिवेश में हम ना बदले और हमारे समाज के साथ साथ हमारे वृद्धजन वो भी हमारे साथ चले। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आनंद बिहारी जी, हमारे खास कार्यक्रम Bihar-Bihan में आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, आज हमारे Bihar-Bihan के खास कार्यक्रम में बिहार प्रशासनिक सेवा के जो पूर्व सचिव और बागवान क्लब के उपाध्यक्ष Anand Bihari Prasad थे, जिन्होंने कई सारे सामाजिक मुद्दों से जुड़े बातें कही, संस्कार को लेकर, शिक्षा को लेकर बातें कही। उम्मीद करते हैं आज का हमारा जो खास कार्यक्रम है Bihar-Bihan का जो अंक आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर कार्यक्रम आपको अच्छा लगा तो उठाए खत और लिखे हमारा पता और काफ़ी सारे अपने जो विचार है वो भेजे। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar-Bihan, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at rate Gmail dot com.